नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। इस वीडियो में बहुत बड़ी कन्फ्यूज़न दूर होने वाली है। अभी यदि आप यूट्यूब ओपन करते होंगे तो इस तरह का थंबनेल आपके सामने आता होगा। इसमें कहा जा रहा है कि बीएड के पक्ष में जो है सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया है, नया नोटिस जारी हो गया है और बीएड धारकों के लिए जो है बहुत बड़ी खुशखबरी, बीएड की हुई जीत, सुनवाई खत्म। तो इस तरह का जो है यूट्यूब पर आ रहा है। तो ये मामला क्या है, पहले मामला को समझना होगा आपको, क्योंकि देखिए बिना समझे हुए अगर आप ये थंबनेल पे जाएंगे तो कहीं ना कहीं कन्फ्यूज़न उत्पन्न हो जाएगा कि ये मामला क्या है। एक तरफ से सुप्रीम कोर्ट से ऑर्डर आता है कि बीएड को दूर किया जाए। देखिए इसको समझिए, ये मामला है छत्तीसगढ़ की, ठीक है। मामला कहाँ का है? छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ मामले को लेकर कुछ बीएड वाले साथी सुप्रीम कोर्ट के फैसले को जीत की तरह देख रहे हैं, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला कुछ अलग है, इस प्रकार है, इसको आप समझिए। कह रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट को निर्देश दिए हैं कि भर्ती पर स्टे न देते हुए पहले पूरा फैसला सुनाएं। चूँकि हाई कोर्ट ने सहायक शिक्षक भर्ती के आगे की प्रक्रिया में बीएड को न शामिल करते हुए डीएलएड की प्रक्रिया जारी रखते हुए स्टे दिया था। मतलब सुप्रीम कोर्ट में ने तो स्टे कर दिया था ना बीएड वालों का। अगला है कि तो सुप्रीम कोर्ट ने सिर्फ उस स्टेट पर रोक लगाई है, ना कि कोई बीएड के पक्ष में फैसला दिया है। जी, बीएड के पक्ष में फैसला नहीं दिया है। सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार वह फैसला बीएड को PRT में पात्र करने के फैसले से संबंधित नहीं है। समझिएगा, मतलब PRT में पात्र करने से संबंधित नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश अनुसार हाई कोर्ट को कहा गया है कि आप जल्द से जल्द इसका फैसला सुनाएं और पूरी भर्ती हाई कोर्ट की अंतिम निर्णय के अधीन रखिए। आगे क्या है कि सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार बीएड को आगे की प्रक्रिया में भाग लेने की छूट दी गई है, परंतु उनके नियुक्ति पत्र को हाईकोर्ट के भविष्य में आने वाले फैसले के अधीन रखा जाएगा। मतलब देखिए, बीएड वाले भाग ले सकते हैं, भाग ले सकते हैं, परीक्षा भी दे सकते हैं, लेकिन उनके नौकरी पर जो है अब बीएड, अब सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार जो है सुप्रीम कोर्ट का जो है आदेश का इंतज़ार रहेगा, ये कहा गया है। मतलब बीएड वाले छत्तीसगढ़ में जो होने वाली शिक्षक भर्ती प्रक्रिया है उसमें भाग तो ले सकते हैं, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट के आदेश का जो है पालन करेंगे। अर्थात सुप्रीम कोर्ट द्वारा बीएड अभ्यर्थियों को काउंसलिंग में प्रतिभाग करने का मौका दिया है, लेकिन उनकी अंतिम नियुक्ति हाई कोर्ट ऑर्डर के अधीन होगा, ऐसा है।
आगे देखिए, इस सुप्रीम कोर्ट द्वारा यह भी कहा गया है कि अगर हाई कोर्ट का निर्णय विपरीत आता है तो बीएड अभ्यर्थियों की नियुक्ति रद्द कर दी जाएगी। देखिए यहाँ पे स्पष्ट दिया गया है, मतलब आप फॉर्म भरिए, पैसा लगाइए, पैसा खर्च करके परीक्षा दीजिए, लेकिन नौकरी आपको नहीं मिलेगी, स्पष्ट है। फॉर्म भरिए, पैसा लगाइए और परीक्षा दीजिए, लेकिन आपको नौकरी मिलने वाला नहीं, क्योंकि देखिए सुप्रीम कोर्ट ने तो साफ साफ कह दिया है कि बीएड वाला बाहर है तो बाहर है। इसीलिए देखिए सभी राज्य जो है अभी फॉर्म भरवा रहा है और परीक्षा भी ले रहा है बीएड वालों से, लेकिन नौकरी किसी को मिलने वाला नहीं है।